हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब कुशल होंगे। आइए आज आपका अध्याय त्रिभुज के अंतर्गत हम पढ़ेंगे त्रिभुजों की समरूपता के लिए कसौटियाँ। पिछली कक्षा में हमने सीखा था कि दो त्रिभुज समरूप होते हैं यदि उनके संगत कोण बराबर हों तथा उनकी संगत भुजाएं एक ही अनुपात में माने समानुपाती हों। अर्थात यदि त्रिभुज ABC और त्रिभुज DEF में कोण A बराबर हो कोण D के, कोण B बराबर हो कोण E, कोण C बराबर हो कोण F तथा AB बटा DE बराबर हो BC बटा EF बराबर हो CA बटा FD, तो दोनों त्रिभुज समरूप होते हैं। ये देखिए हमारे पास त्रिभुज ABC और त्रिभुज DEF है। यहाँ आप देख सकते हैं कि A D के संगत है, B E के संगत है तथा C F के संगत है। सांकेतिक रूप में हम इन त्रिभुजों की समरूपता को ABC समरूप DEF लिखते हैं तथा त्रिभुज ABC समरूप है त्रिभुज DEF के पढ़ते हैं। संकेत, ये जो संकेत है ये समरूप को प्रकट करता है। ठीक है बच्चों, इस बात पर अवश्य ध्यान देना चाहिए कि जैसा त्रिभुजों की सर्वांग समता की स्थिति में किया गया था, त्रिभुजों की समरूपता को भी सांकेतिक रूप से व्यक्त करने के लिए उनके शीर्षों की सघनताओं को सही क्रम में लिखा जाना चाहिए। उदाहरणतः आकृति के त्रिभुजों ABC और DEF के लिए हम त्रिभुज ABC समरूप है त्रिभुज EDF अथवा त्रिभुज ABC समरूप है त्रिभुज FED नहीं लिख सकते, परंतु हम त्रिभुज BAC समरूप है त्रिभुज EDF लिख सकते हैं। प्रमेय को देखिए, यदि दो त्रिभुजों में संगत कोण बराबर हों तो उनकी संगत भुजाएं एक ही अनुपात में अर्थात समानुपाती होती हैं और इसीलिए ये त्रिभुज समरूप होते हैं। उपरोक्त कसौटी को दो त्रिभुजों की समरूपता की ए ए ए माने कोण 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 कसौटी कहा जाता है। टिप्पणी की ओर गौर करिए, यदि एक त्रिभुज के दो कोण किसी अन्य त्रिभुज के दो कोणों के क्रमशः बराबर हों तो त्रिभुज के कोण योग गुणधर्म के कारण इनके तीसरे कोण भी बराबर होंगे। इसलिए ए ए ए समरूपता कसौटी को निम्नलिखित रूप में भी व्यक्त किया जा सकता है। आइए देखते हैं। यदि एक त्रिभुज के दो कोण एक अन्य त्रिभुज के क्रमशः दो कोणों के बराबर हों तो दोनों त्रिभुज समरूप होते हैं। उपरोक्त को दो त्रिभुजों की समरूपता की ए ए कसौटी कहा जाता है। ऊपर आपने देखा कि यदि एक त्रिभुज के तीनों कोण क्रमशः दूसरे त्रिभुज के तीनों कोणों के बराबर हों तो उनकी संगत भुजाएं समानुपाती एक ही अनुपात में होती हैं। दूसरा प्रमेय देखिए क्या कहता है, यदि दो त्रिभुजों में एक त्रिभुज की भुजाएं दूसरे त्रिभुज की भुजाओं के समानुपाती अर्थात एक ही अनुपात में हों तो इनके संगत कोण बराबर होते हैं और इसलिए दोनों त्रिभुज समरूप होते हैं। इस कसौटी को दो त्रिभुजों की समरूपता की एस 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 माने भुजा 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 कसौटी कहा जाता है। उपरोक्त प्रमेय को ऐसे दो त्रिभुज ए बी सी और डी ई एफ लेकर जिसमें ए बी बटा डी ई बराबर है बी सी बटा ई एफ बराबर है सी ए बटा एफ डी हो सिद्ध किया जा सकता है। अगला प्रमेय देखते हैं क्या कहता है, यदि एक त्रिभुज का एक कोण दूसरे त्रिभुज के एक कोण के बराबर हो तथा इन कोणों के अंतर्गत करने वाली भुजाएं समानुपाती हों तो दोनों त्रिभुज समरूप होते हैं। इस कसौटी को दो त्रिभुजों की समरूपता की एस ए एस मतलब भुजा कोण भुजा कसौटी कहा जाता है। उदाहरण में आकृति में यदि पी क्यू समांतर है आर एस, ये पी क्यू है और ये हमारा आर एस है, तो सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज पी ओ क्यू समानुपाती है त्रिभुज एस ओ आर के। ठीक है, आइए हल को समझते हैं। पी क्यू समांतर है आर एस के, दिया हुआ है, अतः कोण पी बराबर है कोण एस के, कोण पी बराबर है कोण एस के, क्यों? क्योंकि ये एकांतर कोण है। कोण क्यू बराबर है कोण आर के, ये भी एकांतर कोण है, देखिए।
और साथ ही कोण POQ, ये कोण और कोण SOR, ये दोनों कोण भी बराबर हैं। क्यों? क्योंकि ये शीर्षाभिमुख कोण हैं, इसलिए त्रिभुज POQ समांती हैं त्रिभुज SOR AAA समरूपता कसौटी द्वारा। आइए बच्चों, अब आपकी प्रश्नावली 6.3 का दूसरा प्रश्न करते हैं। आकृति में त्रिभुज ODC समरूप है त्रिभुज OBA के, जिसमें कोण BOC ये हमें दिया है 125 डिग्री और कोण CDO ये हमें दिया है 70 डिग्री। कोण DOC, कोण DCO और कोण OAB हमें ज्ञात करना है। आइए देखते हैं कैसे ज्ञात करेंगे। हम देख पा रहे हैं इस आकृति में हमारे पास कोण DOC और कोण COB कितना होगा? बिल्कुल ठीक, 180 होगा। क्यों? क्योंकि DOB एक सरल रेखा है। हमें निकालना है कोण DOC, तो देखिए ये हो जाएगा 180 में से हम कितना है कोण COB? 125, तो इसको हम घटा देंगे तो हमारे पास कोण DOC आ जाएगा 55 डिग्री। ठीक है, अब हमें ये तो हमें पता चल गया ये 55 डिग्री है। अब बच्चों आप बता सकते हो त्रिभुज DOC में अगर हमें कोण DCO निकालना है, हम कैसे निकालेंगे? बिल्कुल ठीक, हम तीनों कोणों का योग निकालेंगे और वो होना चाहिए 180 के बराबर। ठीक है, त्रिभुज DOC में तीसरी कोण हमारे पास है DCO देखिए, तीनों कोणों का योग 180 होना चाहिए क्योंकि त्रिभुज में ये गुणधर्म है और हमारे पास कोण DCO हो जाएगा 180 में से हम घटा देंगे 70 जमा 55 डिग्री, ये हो जाएगा 180 में से 125 घटा देंगे तो हमें कोण DCO आ जाएगा 55 डिग्री। ठीक है बच्चों, और हमें एक और कोण निकालना था, कौन सा? OAB, ये। ठीक है, अब हमें ये पता है कि त्रिभुज ODC समरूपी है त्रिभुज OBA के, इसलिए कोण OAB बराबर होगा कोण OCD या DCO, मतलब ये भी 55 डिग्री हो जाएगा। ठीक है बच्चों, इस प्रकार हमने तीनों कोण निकाल लिए। कोण DOC क्योंकि BOD एक सरल रेखा थी, उसके से हमने घटा के निकाला 180 में से 125, और दूसरी हमें निकालनी थी कोण DCO, जिसको हमने 180 में से 70 और 55 को हमने यहाँ जमा करके घटा कर दिया, तो कितना आया DCO? 55 degree. और हमें ये एंगल, ये आपने देखा ये और ये कोण, ये दोनों क्योंकि त्रिभुज ODC समरूपी है त्रिभुज OBA के, इसलिए ये कोण बराबर होंगी। ये हमें 55 पहले से पता है, तो ये भी 55 डिग्री हो जाएगी। आशा करती हूँ समझ में आ गया बच्चों। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। समलंब ABCD जिसमें AB समांतर है DC के विकर्ण AC और BD परस्पर O पर प्रतिच्छेद करते हैं। दो त्रिभुजों की समरूपता कसौटी का प्रयोग करते हुए दर्शाइए कि OA बटा OC बराबर है OB बटा OD। इसके हल में देखिए, आपको दिया हुआ है AB समांतर है CD के, ठीक है, तो कोण ABO ये कोण और ये कोण, ध्यान से देखिए, क्या ये एकांतर कोण है? जी हाँ, तो ये कोण बराबर हुए। अब त्रिभुज AOB तथा COD में गौर करिए, हमारे पास कोण ABO बराबर है कोण CDO। ये हमने अभी बताया, क्यों? क्योंकि ये समीकरण एक में हमने अभी बताया है कि ये दोनों एकांतर कोण हैं। कोण AOB, देखिए ये, और कोण COD, ये क्या है? शीर्षाभिमुख कोण है, इसलिए ये भी बराबर हैं। तो हम ये कह सकते हैं ए ए समरूपता कसौटी से कि त्रिभुज AOB समरूपी है त्रिभुज COD के। इसका मतलब OA बटा OC बराबर होगा OB बटा OD। क्यों? क्योंकि समरूप त्रिभुज के संगत भुजा समानुपाती होते हैं। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न चार में आकृति में QR बटा QS बराबर है QT बटा PR तथा कोण एक, ये आपका कोण एक है, बराबर है कोण दो के, ये आपका कोण दो है। दर्शाइए कि त्रिभुज PQS, PQS समरूपी है त्रिभुज TQR के। ठीक है, तो इसमें आप देखिए QR बटा QS बराबर है QT बटा PR तथा कोण एक बराबर है कोण दो, ये हमें दिया हुआ है। त्रिभुज PQR में PQ बराबर है PR, तो बराबर कोणों की सम्मुख भुजा है, इसलिए PQ और PR बराबर हैं और QR बटा QS बराबर है QT बटा PR, ये हमें दिया हुआ है। इसमें ध्यान से देखिए, हम PR को PQ लिख सकते हैं समीकरण एक से, तो हमने QR बटा QS बराबर है QT बटा PQ लिख लिया समीकरण एक की मदद से। अब त्रिभुज PQS तथा त्रिभुज TQR में हम लिख पाएंगे QR बटा QS बराबर होगा QT बटा PQ समीकरण दो से। आगे देखिए, QR बटा QS बराबर है QT बटा PQ समीकरण दो की सहायता से हमने लिखा। कोण एक बराबर है कोण एक के, आप देख सकते हैं ये उभयनिष्ठ कोण है। SAS समरूपता कसौटी से हम कह सकते हैं त्रिभुज PQS समरूप है त्रिभुज TQR के।
ठीक है बच्चों, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न पाँच, त्रिभुज पी क्यू आर की भुजाओं पी आर और क्यू आर पर क्रमशः बिंदु एस और टी इस प्रकार स्थित हैं कि कोण P बराबर है कोण आर टी एस के। दर्शाइए कि त्रिभुज आर पी क्यू समरूप है त्रिभुज आर टी एस के। आइए देखते हैं हल इसका। त्रिभुज पी क्यू आर की भुजाओं पी आर और क्यू आर पर क्रमशः एस और टी इस प्रकार स्थित हैं कि कोण P, ये जो कोण P है ये बराबर है आर टी एस के। ये दोनों कोण बराबर दिए हुए हैं और त्रिभुज आर पी क्यू तथा त्रिभुज आर टी एस में आप देखिए कोण P बराबर दिया है कोण आर टी एस के और कोण आर जो है वो कोण आर के बराबर है क्योंकि वो उभयनिष्ठ है। इस प्रकार हम देखते हैं ए ए समरूपता कसौटी से त्रिभुज आर पी क्यू समरूपी है त्रिभुज आर टी एस के। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। आकृति में यदि त्रिभुज ए बी ई सर्वांगसम है त्रिभुज ए सी डी के, तो दर्शाइए कि त्रिभुज ए डी ई समरूप है त्रिभुज ए बी सी के। इसमें आपको दिया हुआ है कि त्रिभुज ए बी ई सर्वांगसम है त्रिभुज ए सी डी के और इसलिए हम कह सकते हैं कि ए बी, ये जो ए बी है वो ए सी के बराबर है क्योंकि सर्वांगसम में भुजाएं बराबर होती हैं और कोण भी बराबर होते हैं और ए ई बराबर है ए डी के। ये देखिए ए डी बराबर है ए ई के अथवा ए ई बटा ए डी बराबर होगा ए बी बटा ए सी जो है एक बटा एक के बराबर। आपके पास त्रिभुज ए डी ई तथा त्रिभुज ए बी सी में ए ई बटा ए डी बराबर हुआ ए बी बटा ए सी। ये समीकरण एक के द्वारा आगे कोण ए बराबर है कोण ए के क्योंकि वो उभयनिष्ठ हैं, इसलिए भुजा कोण भुजा एस ए एस समरूपता कसौटी से हम कह सकते हैं त्रिभुज ए डी ई समरूपक है त्रिभुज ए बी सी के। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न देखते हैं। समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी की बढ़ाई गई भुजा ए डी पर स्थित ई एक बिंदु है तथा बी ई भुजा सी डी को एफ पर प्रतिच्छेद करती है। हमें दर्शाना है कि त्रिभुज ए बी ई समरूप है त्रिभुज सी एफ बी के।
हल देखिए, ABCD एक समांतर चतुर्भुज है जिसकी बढ़ाई हुई भुजा AD पर स्थित E एक बिंदु है तथा BE भुजा CD, देखिए BE भुजा CD को कहाँ पर प्रतिच्छेद कर रही है? F पर। ये हमें दिया हुआ है। ABCD एक समांतर चतुर्भुज है, इसलिए कोण AEB बराबर होगा, ये कोण बराबर होगा कोण CBE के। देखिए क्यों? क्योंकि ये एकांतर कोण है। और अब ध्यान दीजिए त्रिभुज ABE और त्रिभुज CFB में हमारे पास कोण AEB बराबर है कोण CBE के समीकरण एक के द्वारा और कोण A बराबर है कोण C के। क्यों? क्योंकि समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण हैं। इस प्रकार AA समरूपता कसौटी से हम देखते हैं कि त्रिभुज ABE समरूप है त्रिभुज CFB के। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। आकृति में ABC और AMP दो समकोण त्रिभुज हैं जिनके कोण B और M समकोण हैं। सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज ABC समरूपी हैं त्रिभुज AMP के और CA बटा PA बराबर है BC बटा MP। ये देखिए ये समकोण है तो ये हमारे पास नब्बे डिग्री है। दिया है ये हमें ABC और AMP दो समकोण त्रिभुज हैं जिसके कोण B और कोण M समकोण हैं। अब आप देखिए त्रिकोण ABC और AMP, ये ABC और AMP में एक तो हमें समकोण है और दूसरा ये उभयनिष्ठ है, तो इसलिए AA समरूपता से हम सिद्ध करेंगे कोण ABC बराबर कोण AMP प्रत्येक 90 डिग्री है, कोण A बराबर कोण A क्योंकि उभयनिष्ठ है, इसलिए AA समरूपता कसौटी से हमने देखा कि त्रिभुज ABC समरूपक है त्रिभुज AMP के। अब CA बटा PA बराबर है BC बटा MP, क्यों? चूंकि समरूप त्रिभुज के संगत भुजाएं समानुपाती होती हैं। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। एक त्रिभुज ABC की भुजा BC पर एक बिंदु D इस प्रकार स्थित है कि कोण ADC।
ADC बराबर है कोण BAC के। दर्शाइए कि CA का वर्ग बराबर है CB गुणा CD के। अब हमारे पास त्रिभुज ADC तथा त्रिभुज BAC में कोण ADC बराबर है कोण BAC दिया हुआ है और हम ये भी देख रहे हैं कि कोण C ये उभयनिष्ठ है। इस प्रकार कोण कोण समरूपता कसौटी से हमें मिला त्रिभुज ADC समरूपक है त्रिभुज BAC के। चूँकि समरूप त्रिभुज के संगत भुजाएं समानुपाती होती हैं। सी ए सी बटा सी बी बराबर है सी डी बटा ए सी या सी ए गुना सी ए मतलब सी ए का वर्ग बराबर है सी बी गुना सी डी। आप देखिए यहाँ पे तिरछी गुना करने से हमें ये प्राप्त होगा और इस प्रकार हमने सिद्ध किया। अगला प्रश्न देखिए, लंबाई 6 मीटर वाले एक ऊर्ध्वाधर स्तंभ की भूमि पर छाया की लंबाई 4 मीटर है, जबकि उसी समय एक मीनार की छाया की लंबाई 28 मीटर है। इसकी लंबाई कितनी है? 28 मीटर। मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। हमें मीनार की ऊंचाई ज्ञात करनी है। ये आपकी मीनार है, इसकी ऊंचाई हमें ज्ञात करनी है और ये हमें 6 मीटर दिया हुआ है। माना PQ मीनार है जबकि ST स्तंभ है। TR स्तंभ की छाया है और QR मीनार की छाया है। त्रिभुज PQR तथा त्रिभुज STR में हम देख रहे हैं कि कोण PQR बराबर है कोण STR। ये और ये दोनों 90 डिग्री के हैं और कोण R बराबर है कोण R क्योंकि उभयनिष्ठ है। देखिए दोनों त्रिभुज में इसमें और इसमें ये उभयनिष्ठ हैं, इसलिए कोण कोण समरूपता कसौटी से हम देखते हैं कि त्रिभुज PQR समरूप है त्रिभुज STR के। ठीक है बच्चों, अब PQ बटा ST बराबर है QR बटा TR, क्योंकि समरूप त्रिभुज की संगत भुजाएं समानुपाती होती हैं, इसलिए PQ बटा छः बराबर है अट्ठाईस बटा चार। हमने इनकी मान रख दिए और PQ हमने प्राप्त किया छः गुना अट्ठाईस बटा चार, जिसको हम करने पर पाते हैं चार से सात बार कट गया। अब ये हो गया बयालीस मीटर। अतः मीनार की ऊंचाई हो गई बयालीस मीटर। इस प्रकार हमने मीनार की ऊंचाई निकाल ली। समझ में आ गया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। एडी और पीएम त्रिभुजों एबीसी और पीक्यूआर की क्रमशः माध्यिकाएं हैं। आकृति बना लेते हैं। ये है त्रिभुज एबीसी, माध्यिकाएं इसको दो हिस्सों में बांटती हैं बीसी को, और ये हमारा है पी क्यू आर। इसमें ए बी बटा पी क्यू बराबर है ए डी बटा पी एम। ठीक है, ये दोनों इक्वल हैं और ये दोनों भी बराबर हैं। ठीक है, हमें त्रिभुज ए बी सी समरूपक है त्रिभुज पी क्यू आर दिया हुआ है। हमें सिद्ध करना है ए बी बटा पी क्यू बराबर है ए डी बटा पी एम के। अब आप हल देखिए, हमें दिया है ए डी और पी एम त्रिभुजों ए बी सी और पी क्यू आर की क्रमशः माध्यिकाएँ हैं, जबकि ए बी सी त्रिभुज समरूपक है त्रिभुज पी क्यू आर के। सिद्ध करना है ए बी बटा पी क्यू बराबर है ए डी बटा पी एम। प्रमाण देखिए, त्रिभुज ए बी सी समरूपक है त्रिभुज पी क्यू आर दिया है, ए बी बटा पी क्यू बराबर होगा बी सी बटा क्यू आर। क्यों? क्योंकि समरूप त्रिभुज के संगत भुजाएं समानुपाती होती हैं। ए बी बटा पी क्यू बराबर है एक बटा दो बी सी बटा एक बटा दो क्यू आर। ये हम लिख सकते हैं क्योंकि ये ए डी इन दोनों को बराबर हिस्सों में बांटता है। ऐसे ही एम क्यू आर को क्यू एम बराबर एम आर होगा। देखिए ए बी बटा पी क्यू बराबर है बी डी बटा क्यू एम, इसको समीकरण एक ले लेते हैं और कोण बी बराबर है कोण क्यू के। क्यों? क्योंकि समरूप त्रिभुज की संगत कोण है। त्रिभुज ए बी डी तथा त्रिभुज पी क्यू एम में ए बी बटा पी क्यू बराबर है बी डी बटा क्यू एम, समीकरण एक से। कोण बी बराबर है कोण क्यू के, समीकरण दो से।
एस ए एस भुजा कोण भुजा समरूपता कसौटी से हमने पाया कि त्रिभुज ए बी डी समरूपक है त्रिभुज पी क्यू एम के, अर्थात ए बी बटा पी क्यू बराबर है ए डी बटा पी एम के। समझ में आया बच्चों? चलिए अब आप गृह कार्य के लिए कुछ प्रश्न ले लीजिए। पहला प्रश्न है, आकृति में कोण P ज्ञात करना है। हमें दिया हुआ है कोण A बराबर है 80 डिग्री और कोण B बराबर है 60 डिग्री। ठीक है, और हमें पता लगाना है कोण P के बारे में। पता लगा लेंगे, बहुत आसान है। दूसरा प्रश्न देखिए, आकृति में ओ ए गुना ओ बी बराबर है ओ सी गुना ओ डी। दर्शाइए कि कोण ए बराबर है कोण सी के और कोण बी बराबर है कोण डी के। ठीक है, अगला प्रश्न ले लीजिए। आकृति में त्रिभुज ए बी सी के शीर्ष लंब ए डी और सी ई परस्पर बिंदु पी पर प्रतिच्छेद करते हैं। ये देखिए यहाँ पर, यहाँ प्रतिच्छेद करते हैं। इस हमें दर्शाना है कि त्रिभुज ए ई पी समरूपक है त्रिभुज सी डी पी के, दूसरा त्रिभुज ए बी डी समरूपक है त्रिभुज सी बी ई के, तीसरा त्रिभुज ए ई पी समरूपक है त्रिभुज ए डी बी के और चौथा त्रिभुज पी डी सी समरूपक है त्रिभुज पी ई सी के। चौथा प्रश्न, एक त्रिभुज ए बी सी की भुजाएं ए बी और ए सी तथा मध्यिका ए डी एक अन्य त्रिभुज की भुजाओं पी क्यू और पी आर तथा मध्यिका पी एम के क्रमशः समानुपाती हैं। दर्शाइए कि त्रिभुज ए बी सी समानुपाती है त्रिभुज पी क्यू आर के। ठीक है, तो बच्चों आज हमने क्या सीखा, सारांश देख लेते हैं। त्रिभुजों की समरूपता के लिए कसौटियाँ हमने पढ़ी। पहली कसौटी क्या थी? ए ए ए समरूपता कसौटी, यानी कोण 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 समरूपता कसौटी। यदि दो त्रिभुज में संगत कोण बराबर हों तो उनकी संगत भुजाएं एक ही अनुपात में होती हैं और इसलिए दोनों त्रिभुज समरूप होते हैं। दूसरी ए ए समरूपता कसौटी, कोण कोण समरूपता कसौटी। यदि दो त्रिभुज में एक त्रिभुज के दो कोण क्रमशः दूसरे त्रिभुज के दो कोणों के बराबर हों तो दोनों त्रिभुज समरूप होते हैं।
और हमने क्या सीखा? एस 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 समरूपता कसौटी। यदि दो त्रिभुजों में संगत भुजाएं एक ही अनुपात में हों तो उनके संगत कोण बराबर होते हैं और इसलिए दोनों त्रिभुज समरूप होते हैं। हमने ये भी सीखा एस ए एस समरूपता कसौटी, मतलब भुजा कोण भुजा समरूपता कसौटी। यदि एक त्रिभुज का एक कोण दूसरे त्रिभुज के एक कोण के बराबर हो तथा इन कोणों को अंतर्गत करने वाली भुजाएं एक ही अनुपात में हो तो दोनों त्रिभुज समरूप होते हैं। तो आशा करती हूँ बच्चों आपको आज का पाठ समझ में आया होगा। खूब अभ्यास करिएगा। धन्यवाद।